समस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में सामाने ग्यान के कुछ चुनिंदा प्रशन पूछे गए हैं जो किसी भी पृतियों की प्रिक्षा के लिए महत्यपूर्ण हैं इसलिए दोस्तों वीडियो को पूरा देखे गया और यदि उन प्रशनों के उत्तर आपको पहले से ही पता है तो कमेट बॉक्स में जाकर जरूर पताएं और यदि नहीं पता है तो एक बार आंसर देने की कोशिश जरूर करें तो चलिए देखते हैं आज की वीडियो फ्रस्ट कॉस्चन है भारत में पर्थम महिला विश्वी विद्यालिया कब इस्थापित हुआ ओप्सन दिये गए हैं 1917, 1915, 1916 और 1925 दोस्तो भारत में पर्थम महिला विश्वी विद्यालिया 1916 इस्थापित हुआ इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा ओप्सन C भारत में पर्थम महिला विश्वी विद्यालिया की इस्थापना डॉक्टर धोडो के सब करवे ने की थी नेक्ट कोश्चन है एशियाई खेलो में सुरण पदक प्राप्त करने वाली पहली भारतिया महिला कून थी ओप्सन दिये गए हैं कमल जीत सिंदु सुचितक करपलानी रजिया बेगम और बचेंदरी पाल दोस्तो एशियाई खेलो में सुरण पदक प्राप्त करने वाली पहली भारत्य महिला कमल जीत सिंदू थी इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा ओप्सन ए दोस्तो कमल जीत सिंदू ने 1970 बैंक काक एशिया एक हेलों में 400 मेटर दोड़ में सुरण पदक जीता था नेक्स्ट कोश्चन है भारत का पर्थम परधान मंतरी कौन बना था ओप्सन दिये गए हैं पंडिज जवारलाल नेहरू लाल बहदुर सास्त्री इंदिरा गांधी और मुरार जी देसाई दोस्तो भारत का पर्धम परधान मंतरी पंडिक जवारलाल नहरू बना था इसलिए इसका राइट अंसर हो जाएगा ओप्शन A पंडिक जवारलाल नहरू ने 15 अगस्त 1947 में भारत के स्वाधीनता समारो के साथ अपने परधान मंतरी पद की शपत ली थी नेक्स्ट कोस्चन है भारत का पर्धम महिला विश्व विद्यालिया कहां इस्थापित हुआ था ओप्शन दिये गए हैं दिल्ली, कॉलकाता, मुंबाई और बैंगलूरू दोस्तो भारत का पर्थम महिला विश्वीद्यालिया मुंबाई में इस्थापित हुआ था इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा ओप्सन C नेक्स्ट कोश्चन है माउंट एवरेष्ट पर चड़ने वाली पहली भारतिय महिला कौन थी ओप्सन दिये गए हैं दोस्तो माउंट एवरेष्ट पर चड़ने वाली पहली भारतिय महिला बचेंद्री पाल थी इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा ओप्सन C बचेंद्री पाल ने 1984 में दुनिया की सबसे उची चोटी माउंट एवरेष्ट को छुआ था बचेंद्री पाल माउंट एवरेष्ट पर चड़ने वाली भारत की पहली महिला और वीश्री की पांचवी महिला है नेक्ट कोश्चन है भारत की पहली महिला राज्येपाल कौन थी ओप्सन दिये गए हैं सरोजिनी नाइडू, सुस्मीता सेन, प्रतिभा पाटिल और ममता बनर जी दोस्तो भारत की पहली महिला राज्येपाल सरोजिनी नाइडू थी इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा ओप्सन ए बारत नाम की उत्पत्ती का संबंद प्राचीन काल के किस परतापी राजा से है ओप्सन दिये गए हैं महराना परताप, चंदरगुप्त मोरिये, भरत चक्रवर्ती और असोका मोरिये दोस्तो भारत नाम की उत्पत्ती का संबंद प्राचीन काल के भरत चक्रवर्थी परतापी राजा से है इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा ओप्शन C भरत चक्रवर्थी पर्थम तीर्थकर रिसब देव के जेश्ट पुत्र थे जैन और हिंदु पुराणों के अनुसार वह चक्रवर्थी समराठ थे और उन्ही के नाम पर भारत का नाम भारत वर्थ पड़ा था नेक्स्ट कोश्चन है भारत का पर्थम महिला विशु विद्यालिय कौन सा है ओप्शन दिये गए हैं दोस्तो भारत का पर्थम महिला विशु विद्यालिय का नाम स्रीमती नाथी बाई दामोदर थाके शेरिये है नेक्स्ट कोश्चन है भारत का सबसे बड़ा सहर कौन सा है ओप्शन दिये गए हैं मुंबई, कौलकाता, डिल्ली और मदरास दोस्तो भारत का सबसे बड़ा सहर मुंबई है इसलिए इसका राइट अंसर हो जाएगा ओप्शन A मुंबई सहर 603 किलोमेटर स्कौायर में फैला हुआ है दोस्तो यदि यह वीडियो आपको अच्छे लगी तो वीडियो को लाइक और सेयर जरूर कर देना और हमारे यूटूब चैनल जीके राइट को सबस्क्राइब कर देना ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके